Hello Everyone, Aaj Ke Is Video Me Hm Baat Krne Wale Hai Cilacar Tc Tablet Ke Bare Me, जो कि इस टैबलेट का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा हार्ट से जुड़ी समस्याओं में इस्तेमाल करने के लिए पेशेंट्स को दिया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Cilacar Tc Tablet के बारे में, यह कौन-कौन से रोगों में इस्तेमाल किया जाता है, इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, क्या डोज है, किस तरीके से काम करता है, क्या नुकसान हो सकता है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Cilacar Tc Tablet, जो कि आपके पास के मेडिकल स्टोर पर बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाता है। जेबी केमिकल्स कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन है, दस टैबलेट की पैकिंग होती है। जितने एमजी की आप इस मेडिसिन को लेते हैं उस हिसाब से इसका प्राइस फ्लक्चुएट होता रहता है, जो कि Cilacar Tc twelve point five जो कि एक सौ नब्बे रुपये की प्राइस में बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाता है। इसके साथ ही साथ आपको यह सिक्स पॉइंट टू फाइव में भी अवेलेबल हो जाता है। डिपेंड करता है कि पेशेंट की क्या कंडीशन है, उस हिसाब से डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं और प्राइस फ्लक्चुएट होता रहता है। अब बात करते हैं Cilacar Tc Tablet में क्या क्या कॉम्बिनेशन है। तो इसमें आपको दो तरह के इंपॉर्टेंट कॉम्बिनेशन अवेलेबल हो जाते हैं। पहला कॉम्बिनेशन है Telmisartan, जो कि हर एक टैबलेट में आपको फोर्टी एम जी अवेलेबल हो जाता है। Cilnidipine, जो कि हर एक टैबलेट में आपको टेन एम जी अवेलेबल हो जाता है। Chlorthalidone, जो कि हर एक टैबलेट में twelve point five M G available हो जाता है और यही कॉम्बिनेशन सिक्स टू पॉइंट फाइव में भी अवेलेबल हो जाता है। पेशेंट की क्या कंडीशन है उस हिसाब से इस कॉम्बिनेशन को प्रिस्क्राइब किया जाता है। अब बात करें यह तीनों ही कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, तो पहला कॉम्बिनेशन Chlorthalidone, जो कि एक तरीके का डाययूरेटिक है, जो कि इसके लेने के बाद ज़्यादा से ज़्यादा पेशाब आता है और जो भी बॉडी में एक्स्ट्रा वाटर होते हैं उनको यह निकालने का काम करता है यूरिन के थ्रू। इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा एडिमा के पर्पज़ में इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ ही साथ इसे मल्टीपल पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है, मल्टीपल दवाइयों के साथ इसे चलाया जाता है, जिससे जो भी पेशेंट में जैसे कि हार्ट से जुड़ी दवाइयों में चलाई जा रही है तो यह ज़्यादातर कंजेस्टिव हार्ट फेलियर की समस्या में दिया जाता है। इसके अलावा भी इसे बहुत से पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं, जो कि जिस कंडीशन में बॉडी में ज़्यादा पानी हो जाता है तो उनको यह निकालने में काफ़ी कारगर होता है। ब्लड वेसल्स को रिलैक्स करता है, सूजन को कम करने में काफ़ी कारगर होता है। इसके अलावा Telmisartan है, जो कि एक तरीके का cardiovascular drugs angiotensin receptor blocker के क्लास से बिलोंग किया जाता है, जो कि इसका इस्तेमाल हाइपरटेंशन के पर्पज़ में इस्तेमाल किया जाता है, हाई ब्लड प्रेशर की समस्या में इस्तेमाल करते हैं। अगला कॉम्बिनेशन है Cilnidipine, जो कि एक तरीके का कैल्शियम चैनल ब्लॉकर है, जो कि इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा हाई ब्लड प्रेशर की समस्या में इस्तेमाल किया जाता है, जो कि यह ब्लड वेसल्स को रिलैक्स करके यह काम करती है, हार्ट तक अच्छे त-, अच्छे से ब्लड को पहुंचाने में मदद करती है। जिस तरीके से ब्लड हार्ट तक अच्छे से पहुंच पाने के कारण हार्ट अनेकों भागों में ब्लड को पंप करने में काफ़ी सक्षम हो जाता है, जिसके कारण से हार्ट अटैक या हार्ट के स्ट्रोक आने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं। तो यह तीनों ही कॉम्बिनेशन कंबाइंड होकर के हार्ट के पेशेंट्स को काफ़ी राहत देने का काम करती हैं। इनके यह बेनिफिट होते हैं। बात करें इस दवा का क्या डोज होता है, तो डोज डिपेंड करता है कि आपकी एज, हेल्थ की कंडीशन और आप इसे किस पर्पज में ले रहे हैं, उस हिसाब से इसका डोज का कन्फर्मेशन होता है। यह दवा अकेले दी जाने वाली दवा नहीं है, इसके साथ और भी दवाइयों को कंबाइन करके दिया जाता है, जिससे जो भी प्रॉब्लम होती है पेशेंट की वो बहुत जल्दी सॉल्व हो सके। इसके साथ ही साथ जितने समय तक आपको बताया गया डॉक्टर के द्वारा उतने समय तक आप इसे नियमित रूप से इस्तेमाल जरूर करें, बीच में आप इस दवा का इस्तेमाल करना ना छोड़ें। बात करें क्या नुकसान हो सकता है, त्वचा में लालीपन, बहुत ज़्यादा नींद आना, भूख ना लगना, पेट में दर्द होना, मुंह का सूखना, चेहरे पे सूजन आ जाना, वॉमिटिंग होना, कब्ज की समस्या, चक्कर आना, इस तरीके के नुकसान देखने को मिल सकता है। किसे नहीं लेना है? Pregnant lady, breast feeding mother, किसी भी प्रकार का आपको कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन कोर्स चल रहा है तो उन सभी कंडीशनों में आप इसे इस्तेमाल ना करें। तो यही था Cilacar Tc Tablet के बारे में जानकारी और यह सभी कॉम्बिनेशनों के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो यह जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.